हेलो गाइस दोस्तों अब YouTube Shorts पे एड्स का मोनेटाइजेशन ऑन हो गया एक फरवरी से और लोग एड्स से पैसे कमाने लगे। तो ऐसे में लोगों का मन में डाउट है काफ़ी कि क्या शॉर्ट्स जो हम वीडियो बना रहे हैं यूट्यूब पे अपलोड कर रहे हैं, उसमें म्यूज़िक की वजह से क्या हमें copyright claim आ सकता है या फिर strike आ सकता है? तो आंसर है कि हाँ, स्टिल अभी भी आपको copyright claim आएगा कुछ केसेस में और कुछ कुछ केसेस में आपको strike भी मिल सकता है। तो इसलिए क्या रूल है अब जब एड मोनेटाइजेशन शॉर्ट पे लॉन्च हो गया तो म्यूजिक का क्या प्रावधान है, किस हिसाब से आप गाना चाहे बॉलीवुड का हो, बॉलीवुड का, भोजपुरी, तेलुगु, तमिल जो भी है, बंगाली, वो किस हिसाब से आप इस्तेमाल करेंगे तो आप सेफ रहेंगे और पैसे भी आप कमा पाएंगे, ये जान लीजिए। और किन केसेस में आपको strike और copyright claim मिल सकता है Shorts music की वजह से। तो केस नंबर वन, मान लीजिए आप यूट्यूब शॉर्ट शूट करते हैं, शॉर्ट्स कैमरा जो आपके शॉर्ट्स में कैमरा दिया हो उसका इस्तेमाल करके 15 सेकंड का या 60 सेकंड का, और उसमें जब आप म्यूजिक मिलाते हैं YouTube Shorts की लाइब्रेरी से, शॉर्ट्स लाइब्रेरी से अगर आप कोई भी म्यूजिक इस्तेमाल करेंगे तो ना आपको copyright claim आएगा ना आपको copyright strike आएगा। बिल्कुल आप ये लिख के रख लीजिए किसी भी कीमत पे। क्यों? क्योंकि शॉर्ट्स लाइब्रेरी में वो सारे म्यूजिक अवेलेबल हैं जो कि यूट्यूब ने पार्टनर किया है और उनको उसका पैसा जाएगा, ठीक है। तो इसलिए उसे strike कभी नहीं, हंड्रेड परसेंट सेफ है शॉर्ट लाइब्रेरी से ऑडियो को इस्तेमाल करना शॉर्ट का एडिटर यूज करके। हाँ, अब strike और क्लेम किस केसेस में आएगा वो आपको बताऊंगा। अब मान लीजिए कोई दूसरा बंदा है, अगर वो म्यूजिक जो है यूट्यूब से डाउनलोड कर लेता है या फिर कहीं से और डाउनलोड कर लेता है या किसी का चुरा लेता है और एक्सटर्नल कोई दूसरा एडिटर हो गया, जैसे कंप्यूटर पे फिल्मोरा हो गया, प्रीमियर प्रो हो गया, या फिर मोबाइल पे आपका काइन मास्टर में आप एडिट करके और शॉर्ट्स बना के अपलोड करते हैं, तो उस केस में यूट्यूब कहता है कि हमें ये पता नहीं होता है कि वो जो म्यूजिक इस्तेमाल किया गया है वो हमारे पार्टनर्स का है, यानी जो हमारे म्यूजिक कंट्रीब्यूशन है शॉर्ट्स के लिए। तो उस केसेस में copyright claim भी आ सकता है और अगर वो चाहे, अगर वो कंप्लेन फाइल करता है जो म्यूजिक वाला है, जो एक्सटर्नल आपने इस्तेमाल किया है, तो आपको strike भी आएगा, आपका वीडियो भी शॉर्ट्स डिलीट होगा स्टॉक इसकी वजह से। तो दोस्तों ये बिल्कुल क्लियर कर लीजिए कि आप बाहर से आपको इस्तेमाल करेंगे तो अभी भी रिस्की है। रिस्क कब नहीं है? जब आप शॉर्ट के विदिन से। हाँ, एक चीज और बता दूं कि अगर मान लीजिए आप शॉर्ट्स बना रहे हैं और किसी भी दूसरे क्रिएटर का जिसका वीडियो या शॉर्ट्स ऑलरेडी अवेलेबल है यूट्यूब पे शॉर्ट के फॉर्म में या लॉन्गर वीडियो के फॉर्म में, तो उनका आप म्यूजिक क्रिएट कर सकते हैं, सैंपल कर सकते हैं, उसके लिए आपको कोई strike या कोई क्लेम नहीं पड़ेगी, ये आप जान लीजिए। बस डाउनलोड करके एक्सटर्नल एडिटर पे आपको दिक्कत है। और ऐसे आप इस्तेमाल कर, क्यों मैं कह रहा हूं, क्योंकि मान लीजिए आपने ऑडियो सैंपलिंग किसी शॉर्ट के दूसरे से किसी लॉन्गर वीडियोस का आप कर रहे हैं, उनके देखिए नीचे में कैंची का बटन रहता है, वहां पे रीमिक्स का ऑप्शन रहता है, तो उसका इस्तेमाल करके शॉर्ट बना रहे हैं तो आप सेफ हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है आपको। रीज़न ये है कि वहाँ पे वो सिंबल तभी आया है जब वो अग्रीमेंट उनको भी अपने स्टूडियो में एक्सेप्ट किया कि हम अलाउ कर रहे हैं शॉर्ट्स का अपना सैंपलिंग कराने के लिए म्यूजिक जो छोटा मोटा है, ठीक है। तो इस हिसाब से बिल्कुल सेफ रहेंगे आप अगर आप बाहरी म्यूजिक इस्तेमाल नहीं करेंगे, बाहरी एडिटर इस्तेमाल नहीं करेंगे तो, ठीक है। तो ये है पूरा प्रावधान। और किन केसेस में YouTube Shorts का पैसा नहीं देगा, अगर मान लीजिए आप दूसरे का वीडियो डाल रहे हैं, अपना वीडियो नहीं डाल रहे हैं, उस केसेस में आपके वीडियो तो चलेंगे लेकिन दोस्तों आपको उसका पैसा नहीं मिलेगा, वो व्यू ही काउंट नहीं करेगा यूट्यूब, ठीक है। व्यूज़ पर दिखाएगा लेकिन मोनेटाइजेशन के लिए पैसे देने वाले जो व्यूज़ है ना वो काउंट नहीं करेगा। तो ये पूरा पूरा रूल है, इसलिए आप समझ लीजिए कि strike अभी भी आएगा अगर आप एक्सटर्नल एडिटर इस्तेमाल करते हैं, चाहे मोबाइल का एडिटर चाहे आप कंप्यूटर का इस्तेमाल। तो इसलिए आपको सेफ रहना है तो आप, आप जो है वो YouTube लाइब्रेरी का म्यूजिक इस्तेमाल कीजिए या फिर किसी भी YouTube वीडियो से ऑडियो सैंपल कर लीजिए रीमिक्स टूल का इस्तेमाल करके, या फिर जो वो Shorts video हो या लॉन्गर वीडियो, तो आप सेफ रहेंगे और उसका आपका पैसा मिलेगा। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो में कोई डाउट हो स्टिल तो आप नीचे कमेंट में लिखिए, मैं उसका आंसर करूँ। Thanks for watching guys, bye bye.